Deepika Padukone और रणवीर सिंह हाल ही में पेरेंट्स बने हैं। दीपिका ने बहुत ही प्यारी सी और खूबसूरत सी बेटी को जन्म दिया है। वहीं पर अपनी बेटी का फर्स्ट लुक भी उन्होंने शेयर किया है। दरअसल deepika padukone ने दिवाली के मौके पर जहां अपनी बेटी के पैरों की झलक दिखाई है, वहीं पर अपनी बेटी के नाम को रिवील भी किया है। दरअसल दीपिका ने अपनी बेटी के नाम को लेकर अब सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग होने से भी परेशान होकर अपने फैंस को काफ़ी ज़्यादा झटका भी दिया है। दरअसल दीपिका पादुकोण जो कि अपने पेरेंटिंग लाइफ को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रही है, अपनी बेटी के साथ टाइम भी स्पेंड कर रही है, वहीं अपनी बेटी के नाम को लेकर भी सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रही है। दरअसल दिवाली के मौके पर जहां दीपिका ने अपनी बेटी के पैरों की झलक दिखाई थी और ब्लेस भी किया था, वहीं पर यह भी बताया था कि उनकी बेटी का नाम Duaa पादुकोण सिंह है, जो कि उनके नाम के डी अक्षर से शुरू होता है। अब लोग उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। दरअसल लोगों का कहना है कि आखिरकार दीपिका ने अपनी बेटी का नाम ऐसा क्यों रखा, आखिर ऐसी क्या वजह है कि दीपिका को अपनी बेटी का नाम दुआ रखना पड़ा, आखिरकार ये मुस्लिम नाम रखने की ज़रूरत क्या थी, क्या हिंदू नाम नहीं थे, ऐसा लोगों का कहना है। लोग कह रहे हैं कि क्या ये लड़की जो है वो शाहरुख खान की बेटी है जो इसीलिए इसका नाम दुआ रखा है। तो कोई कह रहा है कि आखिरकार दीपिका को मुस्लिम लोग इतने पसंद आते ही क्यों हैं, इसीलिए तो दुआ नाम रखा है। आखिर हिंदू नामों में क्या गड़बड़ थी, आखिर क्या बुराई है कि हिंदू नाम रखना पसंद नहीं किया। फिलहाल आपको बताएं कि दीपिका ने अपनी बेटी का नाम दुआ रखा है, जिससे लोग काफ़ी ज़्यादा ट्रोल कर रहे हैं। मुस्लिम नाम होने की वजह से लोग लगातार दीपिका और उनकी बेटी को ट्रोल कर रहे हैं। वहीं पर deepika padukone हाल ही में अपनी बेटी के साथ एयरपोर्ट पर स्पॉट हुई थी, जहां वे अपनी बेटी को केयर करते हुए नजर आई हैं। फिलहाल दीपिका की तरफ से कोई भी रिएक्शन नहीं आया है। वहीं दीपिका के चाहने वाले लगातार दीपिका को सपोर्ट भी करते नजर आ रहे हैं।